प्लीज सब्सक्राइब आवर चैनल और प्रेस्ट बेल बटन फॉर लेटेस्ट अपडेट्स नमस्कार दोस्तों कैसे हैं मैं डॉक्टर रिलीट कसाना कॉस्मेटरलोजिस्ट अंड अस्थेटीशियन और अपनी लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था आर्बिटेनिन मास्क के बारे में जो एक कोरियर मास्क है और अपनी इस वीडियो में मैं आपको इंट्रेड्यूस कराने जा रहा हूँ वाइटमिन सी कॉलेजन फॉर्मेशन मास्क जो आपको अविलबल होगा दाडॉक्टर्सकार्ड.com पे और अभी दोनों मास्क में हमने बहुत अच्छे ओफर्स भी दिये हुए हैं तो वह वैपसाइट पर आप जाके अपडेट एक पर चेक कर लीजेगा और किस तरह से इसको एपलाई करना है और इसके क्या-क्या फायदे हैं वह मैं आज की वीडियो में आपको पूरे डिटे फेस पर थोड़ा सा एंटी एजिंग इफेक्ट ची और बहुत जादा डीप आपके स्कार्ज हैं या फिर आपको मतलब डलनेस बहुत जादा रहती है तो आप वाइटमिन सी यूज़ कर सकते हैं फेस पर आपको करना कैसे है आप सिंपल अपना जो जैसे मैंने पनी लाश् देख सकते हैं तो आपको फेस वास आप कीजिएगा फेस वास करने के बाद अगर इसकी बहुत जादा डल है तो आप हलका सा स्क्रब कर सकते हैं अच्छे पैनेटरेशन के लिए स्क्रब करने के बाद आपको एपलाई करना है वापको इसको सिर्फ टीर करना है टीर करने के के बाद आप लगबग 30 मिनट तक 20 मिनट तक जब तक यह प्रॉपर ड्राइ ना हो इसको आप लगा के रखिएगा उसके बाद आप इसको हटा दीजेगा हटाने के बाद आप इसको नॉर्मल वाटर से क्लीन करने की जोड़त नहीं है एक से डेड़ गंटे के बाद आप इसक स्टार्डिंग से www.thedoctorskart.com एक एसी वेप साइट जहां पर आपको बिल्कूल 100% औरीजनल एक दम प्रोड़क्ट्स मिलेंगे और आप जाहिएगा शॉपिंग कीजिएगा और अपने घर पे बैटे-बैटा पिनको पा सकते हैं सो बाई-बाई इस्टे टून विद मी मैं डॉक्टर ललीत कसान आपके साथ जुड़ा रहूंगा इसकिन और हेर से लेटिड अलग अलग तरह के प्रोड़क्ट्स के लिए आप मेरा यूट्यूब पेज है आप उस पर जा सकते हैं डॉक्टर ललीत कसाना के नाम से है दू टेक क्या आर्बिटेनिन मास्क इसको यूज कैसे करना है तो मैं आपको बताने जा रहा हूं सबसे पहले इसको फेस को क्लीन करना है प्लीन करने के बाद आप स्क्रव अगरा कर सकते हैं बट अभी मैं सिर्फ हमने इस पर कुछ नहीं किया है नॉर्मल वाटर से क्लीन किया आपको सिर्फ दिखाने के लिए मैं भी बता रहूं कि किस तरह से यूज करना है और हम यह यूज करने जा रहे हैं डॉक्टर श्यांतिका के उपर आप इनी से ही बात करते हैं मेडिसेंस वगरा के लिए तो आपको सिंपल इसको टीर करना है इसको आपको फाड़ना है और इसमें से आपका इक टिशू टाइप का वह पूरा का पूरा वैट बिल्कुल निकलेगा तो यह पूरा इसमें और और कॉलेजन में यह भीगा हुआ है पूरी तरह से अब आपको इसको सिर्फ अनफोल्ड करना है जब आप इसको अनफोल्ड प्रॉपर करेंगे तो आपको इसमें प्रॉपर इस्टेक्चर आपको दिखेगा फेस का ठीक है इसमें आपको जो है आप देखेंगे वो नैक आपका पूरा का पूर इसमा आई के लिए भी बनाऊ हुआ है सारा चीज़े जो है आपको बस इसको एपलाई करना है नोस पे तो आपको इसको जो अच्छे से आप एपलाई कीज़ेगा आप एक बार आगे आके दिखा दो पूरा जो है यह दो करो फोकॉस जो है ठीक है क्योंकि फ्री साइज कह सकते हैं फेस के लिए फ्री साइज बिल्कुल ही रहता है तो आप इसको यूज ऐसे ही एपलाई करती ही जीका ठीक है देखेगा अगर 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 आईस पे आप कंफ़रेबल हैं तो इसको आप आईस को भी जो है कवर कर सकते हैं अदरवाई इसको फ्लैप को जो है ऐसे करके अंडर आईस पे शिर्फ आईस उपन करो एक बार ठीक है, अंडर आइस पर हम इसको जितना भी हम cover करना चाहरे हैं उतना छोड़ सकते हैं, तो आप इसको आइस खलो करो एक बार ठीक है, पूरा आइस पर भी आप इसको apply कर लें, ठीक है अगर under eyes पर है तो आप उसको उसको तरह से लगा कर छोड़ सकते हैं, तो आप तो आप देखेंगे पूरी तरह से यह जो है अपलाई हो चुका है और थोड़ी देर के बाद जब यह हलका सा ड्राई हो तो आप इसके अंदर भी क्योंकि लिक्विड रहता है आप इसको भी स्क्वीज करके जो है निकाल सकते हैं ठीक है ना यह देखेगा और उसको आप पर्टिकुलर इंडियन मेंटलेटी की कुछ भी बचना जाए है ना थोड़ा सा भी ना बचे पूरा का पूरा हम यूज कर ले जिस तरह से टूथपेश्ट को हम नहीं छोड़ते हैं जब तो उसकी जान निकल जाए उसी तरह से इसको भी आप यूज कर सकते हैं तो पूरा प्लाई कीजिएगा अपलाई करने के बाद आप इसको छोड़ दीजिए जब तक यह प्रॉपर ड्राई ना हो जाए ना तो बिल्कुल ड्राई हो जाएगा जैसे एक मास्क होता है आपका सूखा हुआ बिल्कुल उस तरह से हो वीक में ट्वाइस भीस को जोई आप यूज कर सकते हैं